Hello everyone, आज हम आपको बताएंगे menstrual cups यानि मासिक धर्म cup के बारे में आप इने periods में use कर सकते हैं sanitary pads की जगा क्या आप जानते हैं, बजार में मिलने वाले sanitary pads में कितने chemicals और plastics होते हैं? ये हमारे स्वास्त के लिए हानिका रखे हैं, इनके लंबे उपयोग से हमें राशिज और allergies तो होती ही हैं, पर cancer और diabetes जैसी बिमारियां भी हो सकती हैं ये हमारे वादावरन को भी नुकसान पहुचाती हैं एक sanitary pad को decompose होने में 500-800 साल लग जाते हैं और हर महिला अपने जीवन में 1.500 kg sanitary waste एकठा कर देती हैं इसलिए हमें menstrual cup का इस्तमाल करना चाहिए ये है मुलायम और सुरक्षित medical material से बनता है, इन्हें आप यौनी के अंदर पहनते हैं ये है यौनी की दिवार से seal बना लेते हैं और blood एकठा करते हैं बिना leak करें ये है जब भर जाए तो आप इसे खाली करके वापस पहन लें आप इसे सोते समय या तैरते वक्त भी पहन सकते हैं बहुत ही comfortable होते हैं, आपको महसूस नहीं होंगे पीरिट्स के दौरान इसे सिर्फ पानी से दो लें और हर महीने इसे 10 मिनट के लिए पानी में उबाल लें ट्रावल करते समय बात्रूम में पानी की बॉटल ले जाए या टिशू से साफ कर लें अगर टिशू भी ना हो तो इसे खाली करके वापस पहन लें और अगली बार मौका मिलने पर पानी से अच्छे से धो लें एक कप को आप 3-8 साल तक इस्तमाल कर सकते हैं जिससे आपको हर महीने बचत होगी तैंक यू